नमस्कार दोस्तों जानी केसे में आपका स्वागत है हम रोजाना स्वास्त सम्मंदि जानकारी लेकर आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथी बेल आइकोन को जरूर दबाए जिससे की हमारे सब्वी फीडियो की नॉटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले धनिया एक ऐसी चीज होती है जो आप आसनी से हर किसी महिला के रस्वी में अंदर देखाई जाती है क्योंकि धनिया नासिब अपनी सब्जी के स्वाद को बढ़ाती है बल्कि यह आपकी सेहत के लिए भी काफी जादा फायरेमन होती है हरा धनिया का इस्तेमाल खाने के स्वाद को बढ़ाने के लिए खूब किया जाता है फिर चाहे वह सुका दन्या हो या फिर ताजे हरे धनिया की पत्तिया आपको बता दे कि घर घर में इस्तेमाल किये जाने वाले इस धनिया के अंदर कैसारे आउशदिय गुन पाये जाते हैं जो आपको कैसारी बीमारि सी विटैमिन के और प्रोटीन कैल्शियम और कई सारी पोशन तक तो पाये जाते हैं जो आपकी सेहत को स्वास्त रखती हैं तो आए जानते धनिया से जुड़े और भी गुनकारी फाइदों के बारे में धनिया सबजी के स्वाद को बढ़ाता ही है इतना ही नहीं इसके साथ यह पाचनतंतर को भी स्वस्त रखता है और आपको जी मचलना और उपकाई आना जैसे समस्याओं से भी दूर रखता है आपको बता दे कि धनिय के अंदर एंटिसेप्टिक एंटिफंगल जैसे कई चरीर को एक तरह से डिकॉष्य करने का काम करते हैं। जिसकेिस्वधिक पाध से आपकी स्पीन काफी ज़्यादा निखरती हैं। धनिया की हरी पतिया में उच्छा मातरा में रहिट होता है। ईयसे व्यक्ति को अरे धनिया की पत्ति का सेवन करना चाहिए। अगर आपकी आखों की रुष्णी कम है तो आप ऐसे में धनिय की पत्यों का सेवन कर सकती है क्योंकि हरे धनिय के अंदर विटैमिन A, विटैमिन C, फॉस्फोलर जैसे कई सारे अंटियोक्सिडन गुन पाये जाते हैं जो आखों के लिए बहुत लापकारी होते हैं इसके साथी धनिया आखों पर तनाव कम करने में भी मदद करता है